Hello friends and welcome back to my channel Bengali family in UAE, जहां मैं बात करती हूं यूएई और ट्रैवल से रिलेटेड छोटी बड़ी खबरों की। तो दोस्तों, आप सबको जैसे पता है वीज़ा रूल्स बहुत रैपिडली चेंज हो रहे हैं, बहुत सारे रिफॉर्मेशंस हो रहे हैं और ये सबके अच्छे के लिए ही किए जा रहे हैं ताकि कोई भी प्रॉब्लम वीज़ा से रिलेटेड यूएई में ना रहे। ऐसा ही एक बड़ा अपडेट आ रहा है वर्क वीज़ा से रिलेटेड। क्या है अपडेट जानने के लिए आप सबसे रिक्वेस्ट है वीडियो को एंड तक के देखिएगा ताकि पूरा अपडेट आप सबको पता चल सके। तो दोस्तों, वर्क वीज़ा में आपको पता है कि वीज़ा अप्रूवल होने के बाद आपको मेडिकल्स वगैरह कराने होते हैं और उसमें लास्ट होता है आपका emirates id. अभी पासपोर्ट में स्टैंपिंग नहीं हो रहा है, ज़्यादातर रिन्यू जिनका हो रहा है उन किसी किसी पासपोर्ट में स्टैंपिंग हो रहा है, किसी में नहीं हो रहा है। तो ऐसे बहुत सारे छोटे मोटे चेंजेस हुए थे, लेकिन अब जो चेंजेस हुआ है कि अगर आपका वर्क वीज़ा लगा है, अप्रूवल वगैरह आ गई है, तो उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप होता है वो होता है मेडिकल का। कोई सा भी वीज़ा हम अगर लेते हैं, जैसे कि पार्टनर वीज़ा हो गया, फ्रीलांस वीज़ा हो गया, ये सारे जो अदर वीज़ाज भी हैं उसका जो सेकेंड स्टेप होता है वो मेडिकल का ही होता है। तो अब जो आपको मेडिकल वगैरह कराना है ये पर्टिकुलर टाइम में ही कराना है, बहुत ज़्यादा डिले आपको नहीं करना है। अगर बहुत ज़्यादा डिले करेंगे तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है और मे भी उसको फ्रीज कर दिया जाए, ऐसा एक अपडेट आ रहा है। तो अगर आपका मेडिकल का डेट आ गया है, एजेंट जो है या कंपनी जो आपको बोल रही है कि मेडिकल जाके करवा लीजिए, तो आपको मेडिकल जाके करवा लेना है। बहुत सारी कंपनीज ही इसको प्रोवाइड करती है और आपको ले जाती है मेडिकल के लिए। लेकिन अगर आप पर्सनली कुछ वीज़ा ले रहे हैं तो आपको टाइम टू टाइम सारी चीज़ें करना है, वरना इसको फ्रीज कर दिया जाएगा। जैसे कि आपको मेडिकल टाइम पे करना है, उसके बाद फिंगर स्कैन, आई स्कैन वाला जो प्रोसेस है वो पूरा करना है। स्टैंपिंग को अभी नहीं किया जा रहा है, डायरेक्ट आएगा आपका emirates id. तो ये जो पूरा प्रोसीजर है इसको टाइमली करने के लिए ये अपडेट किया गया है और बहुत ज़्यादा डिले आपको नहीं करना है, बिल्कुल भी डिले मत कीजिए, वरना प्रॉब्लम आपको ही फेस करनी होगी। फिर से फीस वगैरह दे के उसको फिर से चालू करना पड़ेगा, उसके बाद ही आपका होगा। तो गाइज, वर्क वीज़ा लगने के लिए ये जो बीच वाले प्रोसेस होते हैं उसको आप लोग टाइमली कीजिए ता, ताकि आपका वीज़ा जो है वो भी टाइमली आ जाए, emirates id जो है वो भी टाइमली आ जाए। और emirates id जब आपका हो जाएगा, पासपोर्ट स्टैंपिंग वाला जो स्टेप है वो आपका स्किप होता है, पासपोर्ट में स्टैंपिंग अभी नहीं हो रही है, तो आपका emirates id, अगर ऐसा emirates id आपका आ रहा है तो आप कहीं भी ट्रैवल करते हैं तो उस emirates id को लेकर ही ट्रैवल करना होगा, ताकि एयरपोर्ट में कोई भी प्रॉब्लम आपको ना हो। किसी का चेक हो रहा है, किसी का नहीं चेक हो रहा है, क्योंकि आपके जो वीज़ा डिटेल्स है वो पूरा emirates id से ही स्कैन किए जाएंगे। तो जिनका भी ऐसा भी हो रहा है उनको बार बार बोला जा रहा है कि ट्रैवलिंग के लिए अपना emirates id यूज़ करें। तो गाइज, I hope ये वीडियो आप सबके लिए हेल्पफुल रही होगी। और भी कोई क्वेश्चन हो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं या इंस्टाग्राम में मैसेज कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.